बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने श्रवण किया कि किस तरह से श्री जी ने दीप बंदर में जयराम भाई कंसारा तथा उनके लौकिक परिवार के अन्य सुंदर साथ की जागनी की, किस तरह से वहाँ के सुंदर साथ की परीक्षा हुई, जिसमें जयराम भाई और उस परिवार के लोग दृढ़ विश्वास के साथ में खड़े रहे। कैसे वहाँ दो वर्ष तक जागने की लीला होती रही, वहाँ से निकलने के लिए किस तरह से ऐसा कारण बना कि अरबी लुटेरों ने कुछ सुंदर साथ को अपहरण किया, जिसमें बाईजीराज जी भी थी। कैसे उनको छुड़ाने के बहाने से श्री जी दीप बंदर से निकले, नवीपुर बंदर पाटन कच्छ होते हुए अब श्री जी आगे बढ़ रहे हैं। कच्छ में श्री जी प्रबोधित कर रहे हैं वहाँ प्रागमल, कुंवरबाई आदि सुंदर साथ को, जिसमें कल हमने अंतिम चौपाई पढ़ी थी। एक काहू के रही है इनकी कौन प्रतीत, तुम क्या करोगे इनको, रहो दुख देने इत जीत, रहो दुख देखने इत जीत, तुम तो चतुर प्रवीण हो। श्री जी प्रबोधित कर रहे हैं कि सुंदर साथ जी, आप तो चतुर हो, प्रवीण हो, समझदार हो। एक अज्ञानी व्यक्ति अज्ञानता का काम करे, मूर्खता का काम करे तो समझ में आता है। जीव सृष्टि होकर माया का काम करे तो बात समझ में आती है, परंतु आप तो चतुर हो, आप परमधाम की ब्रह्म सृष्टि हो और उस हिसाब से आपको तारतम्य ज्ञान प्राप्त कर लेने के बाद ऐसी माया जो कि कभी किसी की सगी नहीं हुई है, उसका विश्वास नहीं करना चाहिए था।
इंद्रावती जी प्रकाश की वाणी में कहती हैं, तुम सयाने मेरे साथ जी, जिन रहो विषय रस लाग, पाँव पकड़ कहे इंद्रावती, उठ खड़े रहो जाग। विषय रस को पकड़ कर नहीं रखना है। हमारा जीव जब से यह सृष्टि बनी है, अनेक बार अनेक योनियों में गया है और वहां विषय रस को इसने भोगा है। उन सभी भोगों के संस्कार स्मृति के रूप में हमारे चित्त में घर कर गए हैं, जिसका परिणाम ये हुआ है कि वर्तमान में भी जो चित्त में बीज के रूप में है, जैसे जमीन पर आप किसी बीज को डाल देंगे तो अनुकूल वातावरण पाकर के वो पौधे का रूप ले लेते हैं। इसी तरह से विषयों के संस्कार बीज रूप में जो हमारे चित्त में है, वे सब भी जैसे ही अनुकूल परिस्थिति देखते हैं, अर्थात तो थोड़ा सा भी अनुकूल वातावरण पा गए ना, वो जीवित हो जाते हैं। अब जीव जो है वो चेतन है। जीव चाहे तो अपने विवेक से उन विषयों के लिए माहौल बनाए, परिस्थिति बनाए, या फिर जीव चाहे तो उन बीजों को ही ऐसे जला दे कि जिस तरह से जले हुए बीज से पुनः पौधे नहीं उग सकते, उनमें अंकुर नहीं आ सकते, वैसी अवस्था कर दे। विवेक से, वैराग्य से और तीव्र पुरुषार्थ से ये काम संभव हो सकता है, परंतु जीव करना चाहे तब। लेकिन हमारी प्रवृत्ति क्या हो जाती है कि विषय अथवा इंद्रियों का जो सुख है वो हमारे विवेक पर अथवा जीव पर हावी पड़ जाता है। लेकिन वास्तविकता ऐसी है कि विषय यदि जीव पर हावी हो रहे हैं, इसका तात्पर्य है कि जीव विषयों को अपने ऊपर हावी होने दे रहा है। जैसे आप लेटे हुए हैं, आपके ऊपर एक कंबल ओढ़ाया जाए और आपको कोई व्यक्ति आकर के कहे कि उठ जाओ, खड़े हो जाओ, बाहर निकलो, आप कहने लग जाए कि नहीं, कंबल ने मुझे दबाया हुआ है, तो जो व्यक्ति सुनेगा वो क्या कहेगा कि कैसी मूर्खता भरी बात करते हो, तुम कंबल को हटा सकते हो ना। लेकिन यदि जीव ने मान लिया, हमने ये मान लिया कि सर्दी है, कंबल छोड़ेंगे तो सर्दी लग जाएगी, कंबल में पड़े रहो। तो इस तरह से हमने अपने आप को उस कंबल के हवाले कर रखा है। कंबल ने हमें नहीं दबाया है, हम कंबल के नीचे दबे हैं। माया ने हमें नहीं पकड़ा है, हमने ही माया को इस तरह से पकड़ा है कि हम चाहते नहीं है कि छोड़े, क्योंकि हमें ये माया मीठी लग रही है। अब जिसे भी ये माया मीठी लग रही है, ऐसे हर सुंदर साथ को श्री जी प्रबोधित कर रहे हैं, प्रेरित कर रहे हैं कि तुम तो चतुर प्रवीण हो, है तुम्हारा तन धाम, कि तुम्हारा मूल तन धाम में है। जिस नश्वर तन को तुमने कंबल के नीचे दबा रखा है, यदि तुम जल्दी से तुमने उस कंबल का त्याग नहीं किया तो धीरे धीरे ऐसे समझ लीजिए कि जैसे कमरे में पानी भर रहा है, ठीक है, आप पलंग के ऊपर लेटे हुए हैं उसी कंबल के नीचे, समय रहते आपने यदि वहां से निकलने का यत्न नहीं किया तो क्या होगा, पानी ऊपर आता जाएगा। आप पहले तो थोड़ा भीगेंगे, उसके बाद कमरे में पानी इतना भर जाएगा कि आपसे वो दरवाजा ही नहीं खुलेगा और आप अब अंदर फंस गए। जीव और विषयों की स्थिति भी कुछ ऐसी ही है। हमने यदि समय रहते विषयों को अपने वश में नहीं किया तो हम विषयों के वश में ऐसे हो जाएंगे कि चाहते हुए भी उससे निकल नहीं पाएंगे। जैसे ये विषय ऐसा नशा है कि एक ना धर्मग्रंथ में एक श्लोक आया है बहुत ही सुंदर इस प्रसंग में कि दोषेण तीवो विषयम कृष्ण सर्प विषादपि विषम निहंति भोक्तारम कर्तारम चक्षुषाप्यहम। विषयों का विष कैसा है? काले नाग के विष जैसा, उसके जहर जैसा, और साथ में नशा भी है। देखो, यदि केवल नशा हो तब भी उसका उपाय किया जा सकता है, यदि केवल विष हो तब भी उसका उपाय किया जा सकता है, पर नशा ऐसा हो जिसमें विष भी हो तो उपाय करने के लिए शरीर ही साथ नहीं देगा। वो विष के प्रभाव से मर भी रहा है और नशा का प्रभाव कुछ ऐसा है कि उस विष से बचने के लिए कुछ कर भी नहीं पा रहा है। तो विषयों का विष भी कुछ ऐसा ही है। और क्या कह रहे हैं? विषम निहंति भोक्तारम।
जहर का असर तो किस पर होता है? जिसको सांप ने काटा है उसी पर असर होता है ना, या जिसने जहर पिया है उस पर ही असर होता है। पर विषयों का विष, विष उसका असर होने के लिए केवल पीने की आवश्यकता नहीं है। आप देखेंगे तब भी उसका असर होगा, सुनेंगे तब भी उसका असर होगा, क्योंकि विषय अलग-अलग है ना। देखना भी एक विषय है, सुनना भी एक विषय है, स्पर्श करना भी विषय है। शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध इत्यादि पांच विषय हैं। इनमें से आप कुछ भी करेंगे तो वश में होना ही है। ये मायावी संसार ऐसा है कि किसी साधु ने कहा, काजल की काली कोठरी में काहो सयानो जाए, एक लीक काजल की लागी है पे लागी है। कि एक काजल से बनी हुई कोठरी है जिसका फर्श, छत, खंबे, दीवाल, दरवाजे, खिड़कियां, उन दरवाजों को पकड़ने वाले जो हैंडल होते हैं, ये सभी काजल के ही बने हुए हैं। ऐसे कमरे में प्रवेश करके बाहर निकलना हो तो कोई कितना भी चतुर व्यक्ति हो, काजल की लीक तो लगेगी उस पे, काजल का दाग तो लगना ही है। तो चतुर व्यक्ति तो वो है कि उसमें घुसे ही ना, बुद्धिमान व्यक्ति तो उसको ही कहेंगे। अगर कोई चाहे कि नहीं घुसना भी है और दाग भी नहीं लगाना है तो ये संभव नहीं है। इसलिए श्री जी कह रहे हैं कि तुम तो चतुर प्रवीण हो, हे तुम्हारा तन धाम। अब मान लीजिए कि जो घर डूब रहा है, पता चले कि वो घर तो हमारा है ही नहीं, हमारा घर तो पहाड़ की चोटी पर है जो कभी डूबता ही नहीं है। फिर हम क्या करेंगे कि अरे नहीं वहाँ चलना है, जल्दी जल्दी से वहाँ से निकलेंगे अपने घर की तरफ। जैसे रेलवे स्टेशन में कभी-कभी आप लोगों के, जैसे इंडियन रेलवे है, समय पर पहुंचने के लिए तो है ही, है ना। तो मान लीजिए कि आपकी रात की, अ, 10-11 बजे की ट्रेन है, आप रेलवे स्टेशन पहुंच गए, लेकिन गलती से या संयोग से वह ट्रेन लेट हो गई, 4-5 घंटे की देरी से आने वाली है। तो आप सोचते हैं कि चलो कोई बात नहीं, अलार्म लगा करके 4 घंटे के लिए सो जाते हैं, ट्रेन आने से आधे घंटे पहले का अलार्म लगा लेंगे और सो जाएंगे। लेकिन आपको नींद इतनी प्यारी लग जाए कि अलार्म बंद करके सोचते हैं कि चलो ट्रेन जाए तो जाए, नींद तो पूरी हो रही है, ऐसा करेंगे या फिर बोलेंगे कि कोई बात नहीं, अभी के लिए मेहनत कर लेते हैं, घर पे जाके आराम कर लेंगे या ट्रेन में बैठ के आराम कर लेंगे।
बुद्धिमान तो वही कहलाएगा ना कि थोड़ी देर के लिए नींद को लात मारे और ट्रेन में जाकर के सो जाए भले ही, या घर पहुंच के आराम करे। तो ये माया भी अभी के लिए रेलवे स्टेशन की तरह है, और यहाँ हम तो इस तरह से सो गए हैं कि जैसे अनादिकाल से हमारा घर ही यही है और अनंत काल तक यहीं रहने वाला है। इसीलिए श्री जी हम सबको प्रेरित कर रहे हैं कि तुम तो चतुर प्रवीण हो, हे तुम्हारा तन धाम, तिनको भूल के माया में करो कुफर काम। कुफर का अर्थ होता है बेईमानी, कुफर का अर्थ होता है अज्ञानता। तो कह रहे हैं कि माया में आप अपने घर को भूल करके ये बेईमानी का, अज्ञानता का काम क्यों कर रहे हो? यदि आप ऐसा कर रहे हो तो फिर आप चतुर नहीं रह जाओगे, और आप चतुर हो तो फिर आप जाग जाओ। कह रहे हैं तुमको ऐसा न चाहिए जो भूलो अपनो ठौर। आपको अपने घर को नहीं भूलना चाहिए और अपने घर की जो लीला है, धाम लीला को छोड़ के जाए काम करो। और कि कोई भी ब्रह्म सृष्टि है उसे ये नहीं चाहिए कि अपने धाम को छोड़े, अपने धाम को भूले, अपनी लीला को भूले और भूल करके मायावी जीवों की तरह ऐसे काम करे कि कोई पता ही ना कर पाए कि ये परम धाम की ब्रह्म सृष्टि है। ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। आप परम धाम की ब्रह्म सृष्टि हो तो आपको क्या करना है? तुम देखो ओ घर अपना, हमको क्या बताया श्री राज। श्री देवचंद्र जी के तन में विराजमान होकर के राज जी ने हमें क्या बताया, कौन से घर के विषय में बताया, उस घर को देखो और फिर हम कहाँ पर हैं उसे भी देखो कि हम खड़े कौन भूम में, हम आए थे कौन काज, हम यहाँ क्यों आए थे? माया का खेल देखने, दुख का खेल देखने। वास्तव में ये पूर्ण सत्य नहीं है। दुख का खेल देखना तो कारण है ना, महाकारण तो ये है कि इश्क की पहचान करनी, इश्क की साहेबी की पहचान करनी है। हम न साहेबी की पहचान कर रहे हैं, न दुख देख रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं? तुम आइया छल देखने, भूल गैया माहे छल, छल को छल न लागही ओ लहरी ओ जल। हम छल देखने आए थे पर हम छल में मिल गए हैं, और ऐसे मिल गए हैं कि हम भी जैसे कि छल के ही हों। तो उसे याद करें कि हम क्यों आए थे, हम दुख देखने आए हैं, और दुख इसीलिए देखना है कि अपने सुख की साहेबी की पहचान हो सके, परम धाम के आनंद की पहचान हो सके। इस तरह से श्री जी ने वहाँ पर प्रबोधित किया।
कच्छ में सुंदर साथ को। वहाँ एक दिन रह करके श्री जी पहुंचे हैं कपैया नामक स्थान में। कपैया में हरवंश ठाकुर रहते थे। हरवंश ठाकुर कौन है? मिहिर राज जी के ही भाई हैं, बड़े भाई हैं। अब आपको क्या लगता है कि बड़े भाई हैं तो प्यार से समझाएंगे, दूसरे की तो खंडनी कर रहे थे पर अपने भाई की तो फिर प्यार से ही समझाना पड़ेगा, ऐसा नहीं। क्योंकि अब उनके लिए केवल एक ही संबंध है, सुंदर साथ का, ब्रह्मात्मा का, ब्रह्म सृष्टि का। तो जैसे घनघोर निद्रा में सोए हुए व्यक्ति को प्रेम से नहीं जगाया जा सकता है कि अरे बेटा उठ जाओ उठ जाओ, नहीं। माताएं घर में क्या करती हैं, बच्चा यदि मान लीजिए कि विशेष रूप से परीक्षा के दिन में सुबह उठाया जाए, एक बार उठाया जाए नहीं उठेगा, दो बार उठाया जाए नहीं उठेगा, तो माँ क्या करेंगी? या तो कंबल खींच देंगी या पूरी तरह से उसको हिलाएंगी कि उठ जाए, पंखा बंद करेंगी, या फिर इतने से भी नहीं होगा तो पानी डालेंगी। इतना तो करना ही पड़ता है, थोड़ा कष्ट शुरू में देना पड़ता है जो घनघोर निद्रा में है उनके लिए। तो ये जो खंडनी के वचन है ना, ये, ये वैसे ही समझ लीजिए कि ये क्रांतिकारी वचन है। एक समय में जो आ, कांग्रेस की पार्टी थी ना, पुराने समय की बात है ये, आज़ादी से पहले की, तो कांग्रेस में दो दल बन गए थे, आपको पता हो तो। एक नरम दल कहलाता था, एक गरम दल कहलाता था। नरम दल का मतलब गांधी जी जैसे कि कृपया हमारी आज़ादी हमें वापस लौटा दीजिए, इस तरह के। और दूसरा दल था गरम दल कि आज़ादी हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, वैसे नहीं मिलेगा तो हम छीन के लेंगे, लड़ के लेंगे। तो वहाँ जो गरम दल के लोग थे उनमें से जैसे भगत सिंह इत्यादि है, वो कहते थे कि बहरी सरकार को सुनाने के लिए कान में धमाका करना ही पड़ता है। तो यहाँ जो ब्रह्म सृष्टि भी जीव की संगति में पूरी तरह से बहरी हो गई, तो यहाँ खंडनी रूपी धमाका करना पड़ रहा है। पहुंचे हरवंश ठाकुर के वहां, अब कहते हैं चर्चा करी तिनके घरों, कहे खंडनी के वचन। उन्हें भी खंडनी के वचनों से जगाया, सबे हुए जागृत, दो दिल हुआ रोशन। अब सभी लोग जागृत हो गए घर में, और जागृत करके उन्हें कह रहे हैं कि आपको जाना है कहाँ? बिहारी जी के पास। उनके पास जा कर के आप उनका दीदार कीजिए, दर्शन कीजिए। तुमको ऐसा न चाहिए जो छोड़ो धनी निर्धार। आपको धाम धनी को नहीं छोड़ना चाहिए, राज्य को नहीं छोड़ना चाहिए। इस तरह से वहाँ रहे। फिर कपैया से श्री जी पहुँचे हैं भोजनगर, जहाँ पर वृंदावन जी रहते थे। कौन वृंदावन?
श्री देवचंद्र जी पहले जिनकी सेवा किया करते थे हरिदास जी भोजनगर में, बाद में उन्होंने ही श्री देवचंद्र जी से तारतम्य ज्ञान लिया था और उनके बेटे का नाम है वृंदावन। अब ये सभी सुंदर साथ बन चुके हैं, पर उस तन के ओझल हो जाने के बाद पुनः सभी अपनी अपनी माया में मस्त हुए हैं। तो वृंदावन जी से मिलाप की, मिलाप करके एक प्रसन्नता प्रसन्नता तो साथ में हुई ही, पर साथ में इस बात का दुख भी हुआ कि सुंदर साथ पुनः माया में कैसे मग्न हो रहा है। वृंदावन जी ने बहुत ही प्रेम से श्री जी का आओ भगत किया, स्वागत सत्कार किया, सारी बातें पूछी, यात्रा का सारा वृत्तांत पूछा। श्री जी ने अपनी पूरी बीतक बताई और उसके बाद कहते हैं खंडनी के कहे वचन सुख पाया तीन से। इन्हें भी खंडनी के वचन कह रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि कभी-कभी किन्हीं परिस्थितियों में खंडनी की आवश्यकता होती ही है। जैसे वैसे तो वाणी में इंद्रावती जी कहती हैं कि खंडनी कर खीजिए जागिए नहीं इन भात, कि खंडनी से ही जागनी नहीं होती है, पर कभी-कभी आवश्यकता पड़ने पर। श्री जी ने हमेशा ऐसा नहीं किया है, जो ऐसा किया है तो इस बात का भी उन्होंने वाणी में वर्णन किया है कि साथ जी ऐसी में तुम्हारी गुनहगार। पर यहाँ आवश्यकता है, कभी-कभी किसी-किसी बीमारी में कड़वी दवाई भी खिलानी पड़ती है ना, तो इसलिए यहाँ अभी क्योंकि अवस्था ऐसी है कि प्रेम पूर्वक समझाने पर कोई भी जागृत नहीं होगा। जैसे पहले कुछ समय के लिए जागृत हो गए और सो गए, ऐसी अवस्था न हो, इसलिए झकझोरने वाले खंडनी के वचन कह रहे हैं। पर अब तक जितने भी जगह पर गए हैं, भले ही खंडनी की, पर खंडनी सुन करके कोई दुखी नहीं हुआ है। <coughs> सबने यह अपनापन ही माना है। देखिए, जो हमारा अपना होता है, हितैषी होता है, तो हमारी किसी गलती पर वो टोकेगा, आपके मुंह पर बोलेगा कि आपसे ये गलती हो रही है, आपको ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। और जो हितैषी नहीं होगा, जिसको कोई स्वार्थ होगा, वो सोचेगा कि इसको मैं अगर कड़वा बोल दूंगा तो मुझसे नाराज हो जाएगा और मेरा स्वार्थ सिद्ध नहीं हो पाएगा। तो स्वार्थी व्यक्ति आपके सामने हाँ करेगा, हाँ, हाँ में हाँ मिलाएगा, जी हुजूरी करेगा, हाँ पीठ पीछे बोलेगा कि अरे ऐसा है वैसा है। जो निस्वार्थ भाव से मित्रता निभाएगा वो आपकी गलती आपके सामने ही बोलेगा। श्री जी के अंदर कोई किसी से लौकिक स्वार्थ तो है नहीं, उनको केवल ये है कि आत्मधर्म निभाना है, ब्रह्म सृष्टि का कर्तव्य निभाना है, तो वो खंडनी करते हैं और सुनने वाली ब्रह्म सृष्टियां भी उसको अपनेपन से स्वीकार करती हैं। कहते हैं खंडनी के कहे वचन सुख पाया तीन से। श्री जी के उन वचनों को सुन करके भी सुंदर साथ को सुख हुआ। अब कहते हैं फेर के चर्चा भई वचन खंडनी के, वैराग पूरा राज को सुघात बतावे। अब श्री जी ने खंडनी के वचन इस तरह से कहे कि सुख सबको हो रहा है, अब राज्य को प्राप्त करने के लिए हृदय में वैराग्य आ रहा है धीरे धीरे। कल भी हमने वैराग्य के विषय में थोड़ी चर्चा की थी कि माया की तरफ से हम किस, हमें किस तरह से उदासीन रहना है, हृदय में वैराग्य कैसे लाना है। पर वैराग्य केवल ऐसे नहीं आ सकता कि वैराग्य लाना है। वाणी में, बीतक में एक एक बात का उपाय बताया है, हमारे धर्म ग्रंथों में भी एक एक बातों का उपाय बताया है। यदि हम वास्तव में वैराग्य लाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अभ्यास करना पड़ता है। वैराग्य लाने के लिए विशेष रूप से हमें तप करना पड़ता है, स्वाध्याय करना पड़ता है और ईश्वर प्रणिधान अर्थात परमात्मा के प्रति समर्पण की भावना लानी पड़ती है। तप किसे कहेंगे? वैराग्य लाने के लिए सबसे पहला है तप। तप की परिभाषा है द्वंद्वम सहनम तपः, अनुकूल प्रतिकूल परिस्थितियों को सहन करना। क्योंकि हमें राज्य को पाना है तो हमेशा अच्छा अच्छा तो नहीं हो सकता हमारे साथ। सर्दी गर्मी, भूख प्यास, मान अपमान, जय पराजय, लाभ हानि, ये सभी सहन करना पड़ता है। तो इसे कहेंगे तप। स्वाध्याय का तात्पर्य है कि उन सत ग्रंथों को पढ़ना। ऐसा नहीं कोई भी किताब उठा करके नहीं कि हम स्वाध्याय कर रहे हैं, हम उपन्यास पढ़ रहे हैं और सोच रहे हैं कि इतने वर्षों से तो हम पढ़ते जा रहे हैं, डेली एक उपन्यास चट कर जाते हैं, वैराग्य नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है। स्वाध्याय का मतलब है यहाँ आत्म तत्व से संबंधित ग्रंथों को पढ़ना। वाणी बीतक पढ़ें, वेद दर्शन उपनिषद पढ़ें, गीता पढ़ें।
ऐसे धर्म ग्रंथों को पढ़ना जिससे कि तप के द्वारा आई हुई थोड़ी बहुत भी जो थोड़ा बहुत वैराग्य आए तो उसको वो बढ़ाने का काम करे, हमारे अंदर के समस्याओं का समाधान करे, ऐसे ग्रंथों का स्वाध्याय करना। और फिर ईश्वर प्रणिधान का तात्पर्य है परमात्मा के प्रति समर्पित होना। समर्पित होने का तात्पर्य इस तरह से कि ये समस्त सृष्टि उन्हीं की बनाई हुई है, ये मेरा जो तन है वह भी उन्हीं का है, ये जो पूरी दुनिया है जिनको मैं लौकिक रूप से भी अपना समझ रहा हूँ या समझ रही हूँ, जो कुछ भी ये सब उनका बनाया हुआ है, उनका दिया हुआ है। तो त्याग पूर्वक इनका पालन पोषण भी करना है, त्याग पूर्वक संपत्ति का भी भोग करना है। इतना भी हम करेंगे तो वैराग्य हमें बढ़ता ही जाएगा। और इसका निरंतर अभ्यास करना, ऐसा नहीं कि एक दो दिन ऐसा किया और हो गया, ऐसा नहीं है। वैराग्य के अलग-अलग स्तर होते हैं। तो इस तरह से हमें वैराग्य आता है और उससे हम राज्य की तरफ तीव्रता से बढ़ सकते हैं। जब तक हम दुनिया की तरफ से मुख नहीं मोड़ लेंगे तब तक राज्य की तरफ जुड़ ही नहीं सकते। कोई ये चाहे कि मैं माया का सुख भी लेता रहूं और राज्य भी मुझे मिल जाए, ये संभव नहीं है। हाँ, राज्य मिल जाए तो माया के सुख भी साथ में मिल जाए, वो अलग बात है। वाणी क्या कहती है? अर्श लो या दुनिया, दो पाइए न एक ठौर। या तो परमधाम मिलेगा या राज्य मिल, या तो माया मिलेगी या फिर राज्य मिलेंगे। दोनों एक साथ चाहे तो नहीं मिल सकता। हाँ, कुछ कुछ सुंदर साथ ऐसे हुए हैं बीतक में जिनका प्रसंग आया है कि जिनके पास माया भी मिली है जिनको और राज्य भी मिले हैं, पर वो तब संभव हुआ है जब उन्होंने राज्य को चुना है। संतवाणी क्या कहती है कि दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोय, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होए। तो जिन्होंने सुख की अवस्था में भी राज्य को याद किया है, उसी भाव से जिस भाव में दूसरे लोग दुखी होने पे याद करते हैं, तो उनका वैराग्य तो वैसे ही था, मिलने के बावजूद भी वैराग्य था। जिनके पास कुछ नहीं होता उनमें वैराग्य आना तो स्वाभाविक है, पर जिनके पास होते हुए भी वैराग्य आ रहा है तो ये तो और अच्छी बात है और बड़ी बात है। तो उन्हें दोनों फल प्राप्त हो जाते हैं, अन्यथा नहीं हो सकता। तो कह रहे हैं श्री जी की चर्चा सुन करके सबको अब राज्य के प्रति भाव जगता है, माया से वैराग्य उत्पन्न होता है, सबको मीठी लगी होए चर्चा जो हाल में। अब जो चर्चा होने लगी श्री जी की, वो मीठी लगने लगती है, क्योंकि श्री जी की चर्चा से सुंदर साथ का काम बनता है।
काम बनने का तात्पर्य आत्मजागृति की, आत्मजागृति की तरफ बढ़ते हैं और श्री जी की चर्चा सुनकर के सबके अंदर का शक, संशय, अज्ञानता नष्ट हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। कहते हैं जो मलिनता मन की सो सब हुई दूर। मन में जो मलिनता थी, मलिनता मतलब मैल, विकार। मैल या विकार किस रूप में होते हैं? अभी पिछले दो दिन से हम वही चर्चा सुनते आ रहे हैं लगातार। दीप बंदर में भी वैसे ही प्रबोधित किया है, कच्छ में भी वैसे ही प्रबोधित किया है, यहाँ पर भी अब उसी तरह से प्रबोधित कर रहे हैं। शब्द भले ही अलग-अलग होंगे, पर हमारे समझने के लिए मन की मलिनता का तात्पर्य क्या है? देखिए, मन जो है वो मैला नहीं है वैसे देखा जाए तो। मन कैसा है? मन है स्फटिक मणि के समान। स्फटिक मणि के पास आप कोई काला द्रव्य रख देंगे तो वो काला ही दिखाई पड़ेगा, वो मणि भी काली दिखाई देगी। उसके पास कोई लाल पदार्थ रखेंगे तो वह लाल दिखाई पड़ेगा। मन भी वैसा ही है। मन ऐसा है कि इसके बिना कुछ आप काम भी नहीं कर सकते। आपने मन का फंक्शन समझ लिया, मन की कार्य प्रणाली समझ ली, तो समझ लीजिए कि आपकी आधी लड़ाई तो आपने जीत ली। अब बाकी की लड़ाई जो समझा है उसको प्रयोग में लाएंगे तो जीत जाएंगे। मन जो है वो इंद्रियों का राजा है, ठीक है। मन इंद्रियों का राजा है। हमें परेशान किया हुआ है इंद्रियों ने, ऐसा हमें लगता है। यदि राजा ही वश में हो गया तो बाकी सारी इंद्रियां अपने आप ही वश में हो जाएंगी। जैसे यूं समझ लीजिए कि इंद्रियां जो है वो शरीर रूपी रथ के घोड़े हैं और मन उसका सारथी है। आप उस रथ में यात्रा करने वाले राजा हैं। आपने सारथी को नियंत्रित कर लिया तो सारथी घोड़ों को नियंत्रित करेगा, फिर जिधर जाना होगा घोड़े जा सकते हैं। लेकिन आपने सारथी को ही नियंत्रित नहीं किया तो वो अपने हिसाब से लेके जाएगा, अथवा वो खुली छूट देगा इंद्रियों को, जिधर जाना है इंद्रियां लेकर के जाएंगी। अब इंद्रियों का तो प्रवाह ही हमेशा नीचे की तरफ होता है। इंद्रियों में एक ऊर्जा है। इंद्रियां क्या है? ऊर्जा ही तो है ना, एनर्जी है। ऊर्जा हमेशा प्लस से माइनस की तरफ जाती है, ऊंचाई से नीचाई की तरफ। तो ये हमेशा हमें नीचे की तरफ लेके जाता है इंद्रियां। लेकिन अब ऊपर की तरफ जा, जाना हो तो आपको सारथी को वश में करना पड़ेगा कि नहीं, मुझे ऊंचाई की तरफ लेके चल। मन की शक्ति इतनी है कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते। मन इतना शक्तिशाली होता है। कीर्तन में एक पूरा प्रकरण ही मन के ऊपर आया है कि खोज थके सब खेल खसमरी, मन ही में मन उर्झाना, होत न काहू गमरी। मन उपजावे मन ही पाले, मन को मन ही करे संहार। पांच तत्व इंद्रिय गुण तीनों, मन निर्गुण निराकार। मन ही नीला मन ही पीला, श्याम श्वेत सब मन। ऐसे पूरा प्रकरण आया। सोचे कि मन का फंक्शन क्या क्या है, मन क्या क्या कर सकता है। लेकिन इसी मन को आपने अपने नियंत्रण में किया तो क्या होगा कि मन रूपी जो ऊर्जा है, जो अथाह है, तो आप उस ऊर्जा को सही दिशा में लगा सकते हैं और अपनी आत्म जागृति की तरफ बहुत जल्दी से आगे बढ़ सकते हैं। देखिए, मन को किसी संत ने पक्षी की संज्ञा दी है। वेद इसी मन के लिए क्या कहते हैं? यस्मिन नरिते किंचन कर्म क्रियते तन्मे मनः शिव संकल्पमस्तु। रात को सोने से पहले प्रायः सभी वैदिक गुरुकुलों में ये शिव संकल्प पढ़ाया जाता है, दोहराया जाता है कि विद्यार्थियों को पता चले कि मन को किस तरह से शिव संकल्प अर्थात कल्याणकारी संकल्पों वाला बनाना हो। तो इस मंत्र में कहा है कि जिस मन के बिना कोई भी कार्य नहीं किया जा सकता, ऐसा हमारा मन कल्याणकारी संकल्प वाला हो। अब कैसे होगा? तो किसी संत ने कहा, पहले यह मन कौवा था, करता जीवन घात, अब तो मन हंस भया, मोती चुन चुन खात। मन ही कौवे के रूप में भी है और मन हंस के रूप में भी है। जब कौवे के रूप में है, अर्थात जब विषय वासनाओं के रूप में है, अथवा जब विषय वासनाओं की तरफ भाग रहा है, तो वो क्या कर रहा है? जीवन घात कर रहा है। कौवा क्या खाता है? मांस खाता है। जो बहुत समय से पड़ी हुई मांस भी होती है ना पुरानी, उसको भी वो खा जाता है, तो वो लाश खाता है। और हंस क्या खाता है? हंस क्या पीता है? वह पीता है दूध, अथवा मोती चुन चुन करके वो खाता है। लेकिन वो अवस्था कब आएगी? तो कहते हैं <clears throat> कि किसी और संत ने कहा, मन पंछी तबलग उड़े विषय वासना माही, प्रेम बाज की झपट में जब लग आया ना है। मन रूपी पंछी विषय वासनाओं में तब तक भटकता रहता है, मंडराता रहता है, जब तक कि प्रेम रूपी बाज की लपट में नहीं आ जाता है। अर्थात जब हमारे हृदय में राज्य के प्रति प्रेम आया, जब एक के प्रति प्रेम आ जाता है तो बाकी सभी चीज़ों से हम वैसे ही हट जाते हैं, क्योंकि परमात्मा के प्रति जो प्रेम है, एक तो ईश्वर प्रणिधान, ईश्वर प्रणिधान होता है पूर्ण प्रेम से। अब जब पूर्ण प्रेम आ गया तो बाकी पूर्ण वैराग्य आने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। तो इस तरह से अब मन मलिनता से हट करके मन उज्जवल हो जाता है, प्रकाशित हो जाता है, जिसके लिए कहते हैं जो मलिनता मन की सो सब हुई दूर। श्री जी के द्वारा ज्ञान का प्रकाश पा करके अपने निज स्वरूप की पहचान करके सुंदर साथ ने मन को राज्य की तरफ लगाया, तो जैसे ही राज्य की तरफ लगाया मन की मलिनता, मन का अंधकार समाप्त हो गया। क्योंकि अंधकार कोई अलग से स्वतंत्र सत्ता नहीं है, प्रकाश का न होना ही अंधकार है। जैसे ही हृदय ज्ञान के प्रकाश से, प्रेम के प्रकाश से प्रकाशित हो गया, मन की मलिनता समाप्त हो गई। अब कहते हैं बड़ा सुख पाया इन समय करते धाम मजकूर। परम धाम की लीला का वर्णन करते हुए, उसका वर्णन सुनते हुए सुंदर साथ को बहुत ही सुख हुआ, आनंद का अनुभव हुआ। इस तरह एक दो दिन वहां रहकर श्री जी पुनः नलिया पहुंचे, जहां से पहले निकले हैं। अब नलिया से चल के श्री जी पहुंचते हैं ठट्ठा नगर। ठट्ठा नगर में एक सुंदर साथ रहते थे नाथा जोशी। श्री जी पहले ठट्ठा नगर जैसे पहुंचे, किसी से पूछ रहे थे कि यहाँ पर नाथा जोशी का घर कौन सा है। पूछते पूछते संयोग से वही मिले सामने से ही। कहते हैं मिलते ही सुख उपजा मिट गयो सब ताप। श्री जी से मिल करके ही उन, उन्हें उनके सारे दुख मिट गए और उन्हें अत्यंत प्रसन्नता का, सुख का अनुभव हुआ। पूछते हैं नाथा जोशी कि श्री जी साहेब, ये तो हमारे बड़े सौभाग्य हैं कि आप यहाँ पर पधारे हैं। आप यहाँ किस भाव से आए हैं, कैसे आए हैं? आ, आपने अपने कोमल चरण कमल, पवित्र चरण कमल धरे मुबारक कदम, तो आपने चरण कमल यहाँ पर किस प्रयोजन से रखा है? हमारा कौन सा सौभाग्य है कि आप यहाँ पर आए हैं? इस तरह से बातें होने लगी। महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं कि ये दीप बंदर से लेकर ठट्ठा नगर की बीतक है। कहते हैं अब फेर कहो ठट्ठे की भई बीतक जो हमसे। हमसे अर्थात लालदास जी अपने बारे में बात कर रहे हैं कि हमारे साथ जो घटना हुई उसका प्रसंग भी आगे आने वाला है, क्योंकि लालदास जी की पहली मुलाकात श्री जी से ठट्ठा नगर में ही होती है।
तो आगे कह रहे हैं, अब कहो बीतक ठट्ठे की याद करो मोमिन, जो दिखाया खेल तुमको बीच जिमी नासूत सुभान। राज जी ने इसी संसार में जो खेल दिखाया है उस खेल को याद करो। अब उसी खेल को याद दिलाने के क्रम में बीतक में श्री लालदास जी कह रहे हैं, श्री जी आए ठट्ठे में रहे दीन दस बार। पहले नाथा जोशी से मुलाकात हुई, दस बारह दिन तक श्री जी रहे ठट्ठा नगर में, लेकिन वहाँ ऐसे कोई बहुत अधिक चर्चा वगैरह नहीं हुई, लोगों से मिलना जुलना भी नहीं हुआ। दस बारह दिन रहकर श्री जी वहाँ से लाठी बंदर गए। जो ठट्ठा नगर है वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है, कराची के नाम से अभी प्रसिद्ध है। कराची का नाम तो लगभग सभी ने सुना ही होगा। तो वो पहले ठट्ठा नगर हुआ करता था। अब वहां से श्री जी लाठी बंदर पहुंचे। वहां विश्वनाथ भट्ट नाम के व्यक्ति मिले, सुंदर साथ मिले। उन्होंने श्री जी को लौकिक भाव से, क्योंकि अभी तो आंतरिक पहचान नहीं है, चर्चा वगैरह नहीं हुई है, लौकिक भाव से मिलाप किया, आदर सम्मान किया और वहां से श्री जी निकले, नाव पर चढ़कर नाव में बैठे हैं। सत्रह दिन की वो यात्रा करते हैं और सत्रहवें दिन वापस लाठी बंदर ही पहुंचते हैं, क्योंकि आज की तरह इंजन वाले जहाज या इंजन वाले नाव तो होते नहीं थे। पहले हवा के आधार पर पाल जिस जिस तरफ धक्का लेकर के जाए, थोड़ा बहुत डायरेक्शन बदला बदलता था, मल्लाह होता था या नाविक होता था, तो ऐसे अपने लक्ष्य की तरफ यात्रा की जाती थी। तो हुआ क्या कि श्री जी जहाज में बैठे हुए हैं, हवा उल्टी बहती है कुछ दिनों के बाद, और वापस पहुंचते हैं लाठी बंदर। अब लाठी बंदर में उतरे श्री जी, उन्होंने सोचा कि ये मूल स्वरूप की शायद ऐसी प्रेरणा है कि शायद कोई ब्रह्म सृष्टि यहाँ पर अभी जागृत होना बाकी है। तो वहां से फिर पहुंचे लाठी बंदर से ठट्ठा नगर, नाथा जोशी से मिले। अब वहां बंधन नाम के एक सुंदर साथ हैं, जिंदादास एक माली का काम करने वाले सुंदर साथ है, जिंदादास के साथ में ठकुरी बाई हैं। अब ये सभी लोग श्री जी की चर्चा सुनने आने लगे धीरे धीरे करके।
एक से दूसरे ने सुनी कि बड़े दिव्य महापुरुष आए हैं, इसको साधु आए हैं, प्राणनाथ जी आए हैं। सबकी अलग अलग पहचान है, सबकी अलग अलग आस्था है। तो जैसे जैसे प्रचार प्रसार होता गया, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, ऐसे तो कह रहे हैं इन समय लोक आवत चर्चा सुनने को शोर पड़ा शहर में, एक साध आया ठट्ठे मो, कि कोई साधु आए हैं, बड़े ही दिव्य, बड़े ही अलौकिक चर्चा करते हैं। इस तरह से बात हुई। तो कहते हैं जो कोई साध ए सुने सो करने आवे दीदार। अब कोई भी साधु जो ये बात सुनता था, कोई भी जिसके अंदर धर्म को जानने की जिज्ञासा होती थी, वे श्री जी का दर्शन करने के लिए आते थे। सुन करके, श्री जी की चर्चा सुन करके प्रसन्न होते थे और परमात्मा का धन्यवाद देते थे कि परमात्मा की कृपा से हमें इतने अच्छे साधु की सानिध्यता का लाभ प्राप्त हुआ। इस तरह अब जागनी की लीला चल रही है ठट्ठा नगर में। एक दिन श्री जी ने सुना कि चिंतामणि नाम के एक व्यक्ति हैं ठट्ठा नगर के अंदर, जो कबीर जी को मानने वाले हैं, कबीर पंथ के अनुयायी हैं और इनके एक हजार के आसपास शिष्य हैं। श्री जी ने सोचा कि एक बार उनसे बात करनी चाहिए, उनसे मिल लेना चाहिए, उनसे थोड़ी चर्चा कर लेनी चाहिए। तो श्री जी पहुंचे उनके घर में, उनसे मुलाकात की। देखते ही अब दोनों ने एक दूसरे को देखा, दोनों को सुख हुआ। चिंतामणि जी ने श्री जी से पूछा कि आप कहाँ से आए हो, आप हमसे क्या चर्चा करना चाहते हो? कहते हैं कहाँ से आए तुम, चर्चा करो हमसो, आप हमसे चर्चा कीजिए। आपको यदि हमें कुछ सिखाना है, कुछ सुनाना है तो आप सुनाइए, या फिर आप हमसे सुनने आए हैं तो हमसे सुनिए। जो आप देने आए हो तो आप दे दीजिए, और हमसे लेने के लिए आए हैं तो हम देते हैं। कहते हैं जो देने आए हो तो देओ, लेने आए हो तो देवे हम, तुम सुनो हम कहें जो होए चर्चा आत्म। देखिए अब यहाँ अपने अपने हिसाब से, क्योंकि हमें पता है श्री जी अक्षरातीत हैं, चिंतामणि जी को नहीं पता, लेकिन फिर भी इतना तो है कि उन्होंने ये नहीं सोचा कि मैं हजार शिष्यों का गुरु हूं और मेरे पास कोई व्यक्ति आया है तो सुनने ही आया होगा। इतनी व्यवहारिकता है कि उन्होंने कहा कि यदि आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो आप दीजिए, मैं लूंगा, और आपको कुछ सुनना है मुझसे तो आप मुझे सुन सकते हैं, मुझे कुछ पूछ सकते हैं। ये एक व्यवहारिकता है, सामान्य शिष्टाचार। हम सुंदर साथ में ये प्रवृत्ति कम पाई जाती है, हम सुनाने में विश्वास रखते हैं।
हम सामने वाले की बात जल्दी से नहीं सुनते। कई बार प्रचार प्रसार में भी हमें जाना होता है ना, तो विभिन्न मतपंथ के लोग आते हैं, कई बार जिज्ञासु के रूप में आते हैं जानने के लिए, कई बार परीक्षा लेने के भाव से आते हैं कि इनका ज्ञान कहाँ तक का है, इनकी पहुँच कहाँ तक की है, इनकी समझ कितनी है। पर दोनों भाव में आए कोई भी व्यक्ति तो हमारा कर्तव्य है कि पहले उसको सुने, उसको जाने कि वो क्या मानता है, उसी हिसाब से समझाना पड़ता है ना। तो कई बार मान लीजिए कि आधा आधा घंटा, एक एक घंटा भी सुनना पड़ता, वो कुछ भी नहीं है। श्री जी ने दो महीने सुना है हरजी व्यास को। तो जब हम सुनते हैं तो सुंदर साथ उधर मुंह बना रहे होते हैं कि इतना क्यों सुन रहे हैं इसको, इसको सुना करके भेजा जाए, इसको सुना करके रफा दफा किया जाए। लेकिन ऐसा नहीं होता है, एक व्यवहारिकता होती है। जब आप किसी की बात सुन नहीं सकते तो ये उम्मीद क्यों रखते हैं कि वो आपकी बात सुनेगा? कोई आपका गुलाम तो है नहीं कि आप सुनाने लग गए और वो चुपचाप सुनने लग गया। उसके मन में भी कोई जिज्ञासा होगी, उसका भी एक कहीं ना कहीं एक छिपा हुआ अहंकार होता है। कोई भी व्यक्ति यदि मान लीजिए एक उदा वैसे समझने के लिए कि आपको ब्रह्म ज्ञान मिला है, आप उसकी जगह पर होते तो आप भी वैसा ही करते, आप भी चाहते कि मेरे पास जो है वो सुनाऊं मैं। तो सबकी स्वाभाविक प्रवृत्ति है, हमें दूसरे की बात पर भी ध्यान देना चाहिए। तो चिंतामणि जी ने वो व्यवहारिकता पूरी तरह से निभाई है जो कि एक सीखने योग्य है। तो अब फिर आगे कहते हैं कि यदि आप चाहते हैं तो मैं चतुर्भुज स्वरूप का दर्शन भी करा सकता हूँ, ज्योति स्वरूप का दर्शन आपको करा सकता हूँ, शेष साई का दर्शन करा सकता हूँ, या फिर आपको मैं झिलमिल ज्योति का, अनहद बाजों का अनुभव करा सकता हूँ। और यदि आपको लगता है कि नहीं, आप इससे ऊपर की कोई बात बता सकते हैं या कुछ और चाहते हैं, तो आप या तो हमें दिखाइए। तो श्री जी ने कहा, तब श्री जी ने कहा, हम लेने आए वस्त, हमको तुम बताए दो, ए है हमारा कस्त। कि आप हमें बताइए, हम तो लेने के लिए आए हैं, हम आपसे सुनने के लिए आए हैं, आप जो कुछ भी कहेंगे हम उसे सुनेंगे और उसे हृदय से धारण करेंगे। तो चिंतामणि जी ने एक साखी पर चर्चा करना शुरू किया। वो साखी थी कमाल की। कबीर जी, अब कबीर जी के संदर्भ में समाज में कुछ विवाद है, विशेष रूप से तीन अलग-अलग मान्यताएं हैं। एक मान्यता कबीर जी को परमात्मा के रूप में देखती है कि कबीर जी ही परमात्मा है। दूसरी मान्यता में कबीर जी को कहा जाता है कि नहीं, परमात्मा तो नहीं है, पर परमात्मा के वो संदेशवाहक हैं। और तीसरी मान्यता में कबीर जी को जैसे अन्य मत मतांतर के संत हैं वैसे ही संत समझा जाता है। तो एक परमात्मा मानने वाले, एक सदगुरु मानने वाले और एक संत मानने वाले, विशेष रूप से तीन मान्यताएं हैं। और उन तीन मान्यताओं के अंदर भी जो संत मानने वाले वो तो पूरी दुनिया संत तो मानती ही है उनको, इसमें कोई दो राय नहीं है। पर बाकी जो दो पहले वाले हैं उनमें भी बहुत सारे अलग-अलग विचारधाराएं हैं। कबीर जी के नाम पे बाजार में अभी आ, मतलब समाज में कम से कम बावन ग्रंथ उपलब्ध हैं, लेकिन कबीरपंथियों में ये विचारधारा है कि नहीं, बीजक के अलावा और कोई ग्रंथ उन्होंने नहीं लिखा है तो हम उनको नहीं मानेंगे। शब्द साखी रमैनी इनको ही मानते और किसी चीज़ को नहीं मानते। तो ऐसी कुछ विचारधाराएं अलग-अलग हैं। तो कुछ लोग जो कबीर जी को परमात्मा मानते हैं वो ये कहते हैं कि कबीर जी तो उनका तो जन्म ही नहीं हुआ था, वो तो प्रकट हुए थे और उनकी मृत्यु भी नहीं हुई, वो अदृश्य हो गए थे। फिर उसी तरह से जैसे उनका जन्म नहीं हुआ तो उनको किसी गृहस्थी के रूप में नहीं दिखा सकते, तो कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, उन्होंने तो कमाल और कमाली नाम के दो बालकों को पाला था, इसलिए वो कबीर और कमाल और कमाली के पिता हैं। और दूसरी मान्यता ये है कि कबीर जी विवाहित थे और उन्होंने आ, उनके ही बच्चे थे कमाल और कमाली। चलिए, मान्यता कोई भी रही हो, पर जैसे कबीर जी हैं संत मत के, जिसमें कोई दो राय ही नहीं है, उसी हिसाब से ही बात करते हैं हम। उसी तरह से कमाल और कमाली भी धार्मिक प्रवृत्ति के थे। जैसे कबीर जी की साखियां हैं वैसे ही कमाल और कमाली ने भी कुछ साखियां लिखी है, कुछ भजन इत्यादि लिखे हैं। उनमें अब कमाल के नाम की एक साखी है जो समाज में प्रसिद्ध थी उस समय, उस विषय में चर्चा हुई। वो साखी कौन सी थी कि कहया कौड़ी ते हीरा भया, हीरा ते भया लाल, आधा भक्त कबीर है पूरा भक्त कमाल। इसमें क्या कहा है कि कौड़ी से हीरा उत्पन्न हुआ है, हीरे से लाल की उत्पत्ति हुई है। इस हिसाब से कबीर जी जो है वो आधे भक्त हैं और कमाल कौन है, वो पूरा भक्त है। इसके पीछे की घटना ये है, प्रसंग ये है इसका कि एक कथा आती है कि कमाल पढ़ने के लिए एक पाठशाला में जाया करते थे। उसी पाठशाला में वहाँ का राजकुमार भी पढ़ने आया करता था। तो एक दिन राजकुमार ने कमाल से कहा कि हम तो इस दिन शिकार के लिए जा रहे हैं, वन में घूमने के लिए जा रहे हैं, तुम भी चलो हमारे साथ।
कमाल ने कहा कि नहीं, मैं तो आपके साथ नहीं जा सकता, मेरे पास तो अच्छे वाले कपड़े भी नहीं है, मेरे पास तो साधन भी नहीं है जाने के लिए। तो राजकुमार ने जब पूरी बात पूछी तो पता चला कि नहीं, कमाल तो गरीब परिवार से हैं। राजकुमार ने सोचा कि अब मित्रता तो हो ही गई है और राजकुमार का मित्र गरीब रहे वो कैसे हो सकता है। तो राजकुमार ने अपने तरफ से कमाल के घर में अर्थात कबीर जी के घर में कुछ धन भिजवा दिया, सोना चांदी जवाहरात वस्त्र अनाज वगैरह भिजवा दिए। अब ये ऐसे समय में हुआ जब कबीर जी घर पर नहीं थे। जब कबीर जी वापस आए तो उन्होंने देखा घर में तो धन धान्य भरा हुआ है। अब कबीर जी का ये सिद्धांत ही नहीं था, उनका सिद्धांत था अपरिग्रह का। अपरिग्रह का मतलब वो मानते थे, कहते थे साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। वैसे तो हमारी परंपरा ही यही रही है, संग्रह की हमारी परंपरा नहीं रही है। हाँ, बाद में लोगों ने संग्रह करना शुरू कर दिया, पर सामान्य रूप में जो कोई भी व्यक्ति ज्ञानी होता था वो संग्रह नहीं करता था। और समाज में, हमारे समाज में वैसे तो अभी भी परंपरा है कि त्याग का सम्मान होता है, भले ही कोई व्यक्ति कितना भी करोड़पति व्यक्ति हो, लोग किसी करोड़पति को उसके करोड़पति होने की वजह से चरणों में प्रणाम नहीं करेंगे। भले ही एक भिक्षुक को साधु होने के कारण प्रणाम करें, उसके पास ज्ञान नहीं भी होगा, केवल वेशभूषा ही होगी, तब भी उसके प्रति सम्मान होगा, क्योंकि ज्ञान है कि नहीं वो तो बाद में पता चलता है। पर आप करोड़पति होंगे तब भी उस तरह से सम्मान नहीं होगा। तो ये परंपरा हमारे यहाँ है जो कि अच्छी है। तो कबीर जी की ये परंपरा उनके जीवन में भी थी। हम तो संतोषम परमम सुखम का नारा मुख से बोलते हैं, अपरिग्रह करना चाहिए वो हम मुख से बोलते हैं, पर कबीर जी के जीवन में था। उन्होंने आया आकर के देखा कि ये सब क्यों है। जब उनको पूरे मामले का पता चला तो कबीर जी ने कहा कि या तो इस घर में ये संपत्ति रहेगी या मैं रहूँगा। अगर तुम्हें मुझे इस घर में रखना है तो पहले इसको बाहर निकाल के फेंको। आज के बच्चे की तरह होते तो बोलते पापा आप जाओ, आप नहीं चाहिए हमें, हमें तो यही प्रिय है। क्योंकि होता आया है संपत्ति के नाम पर भाई भाई में झगड़ा होता है, और झगड़ा नहीं, भाई भाई को मार देता है या फिर बेटा बाप को मार देता है, कई बार बाप बेटे को मार देता है। संपत्ति के नाम पर बहुत कुछ होता है।
आप सबको पता है, समाज में रहते हैं, देखा है, कई बार लोग केवल धन के नाम पर पहले विवाह होता है, फिर लड़कियां डिवोर्स दे देती हैं और आधे धन की मांग करती, केवल धन के लिए विवाह किया होता है। कई बार धन के ही नाम पर पुरुष भी जो स्वयं नहीं कमा सकते, वो हमने पढ़ाई लिखाई बहुत की है, हमें तो इतना दहेज चाहिए, तो वो भी लेते हैं। तो ऐसा नहीं, केवल पुरुष नहीं, केवल स्त्री नहीं, सभी का ऐसा है। पर कमाल ने ऐसा नहीं किया। पिताजी की आज्ञा को मानते हुए उन्होंने कहा कि चलो फेंकना तो समाधान नहीं है, इसको बांट देते हैं गांव में। तो सबको बुलाया और कहा कि जिस जिसको जो जो ज़रूरत है आप ले लीजिए। कमाल ने बांटना शुरू किया। अब लोगों ने देखा, लोग क्या देखते हैं, जो उनको इन आंखों से दिखाई पड़ता है, आगे पीछे का सोच नहीं सकते। और लोगों की प्रवृत्ति नकारात्मक सोचने की पहले होती है। उन्होंने क्या सोचा कि कमाल बांट रहा है, इसका मतलब यह है कि किसी न किसी ने तो छिपाया होगा, बचाया होगा। लोगों ने सोचा कि कबीर जी जो कि गरीब होने का नाटक करते थे, इनके पास तो इतना धन था, हम तो उनको बड़े संत समझ रहे थे, और देखो कमाल क्या कर रहा है, कमाल तो बांट रहा है। तो लोगों ने कहा कि वो तो केवल आधे भक्त हैं, केवल दिखावे के भक्त हैं, सच्चा भक्त पूरा भक्त तो ये है। तो वहाँ से ये कहावत चली, ये प्रसंग चला कि आधा भक्त कबीर है, पूरा भक्त कमाल। अब वास्तविकता क्या है कि कमाल जो है वो पूरा भक्त तो है, पर माया का पूरा भक्त है, और कबीर जी माया के आधे भक्त हैं। या आधा का मतलब फिफ्टी फिफ्टी मत करने लग जाना परसेंटेज के हिसाब से। आधा भक्त इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि भले ही उनकी सूरता बेहद की अखंड की है, लेकिन उनका तन, उनका शरीर माया का है, केवल इसीलिए उनको आधा भक्त कहा गया। वह कबीर जिनकी पहुंच अक्षर तक की है, जो ये कहते हैं कि चलते चलते पग थका, नगर रया नौ कोस, बीच में डेरा पड़ गया, कबीरा किसको देऊं दोष। उस उच्च अवस्था में पहुंचे हुए 108 पक्ष की जब हम बात करते हैं तो परमधाम के 25 पक्ष के अलावा जो सर्वोच्च पक्ष है वो कबीर जी का है। तिरासीवां पक्ष कबीर जी का बताया गया है। आप साधना की दृष्टि से भी देखें तभी ध्यान की बहुत ऊंची बात को, प्रेममयी साधना को, प्रेममयी चितवनी को उन्होंने अपनी एक बहुत ही अटपटी सी साखी के रूप में उन्होंने बताया। हमने समाज में सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, एक कहावत प्रचलित है कबीर जी के नाम पे, कहते हैं कबीर जी की उल्टी वाणी बरसे कंबल भीगे पानी।
शाब्दिक अर्थ क्या हुआ कि कबीर जी तो उल्टा बोलते हैं, कंबल बरसता है और पानी भीग जाता है। पर वास्तविकता क्या है, इसमें उन्होंने ध्यान की गहराई की बात की है। कैसे कि जब व्यक्ति अथवा जब आत्मा परमात्मा के प्रेम में डूबकर उस प्रेम में चितवनी में बैठती है, विशेष रूप से जो प्रेममय चितवनी है उसमें पद्मासन का एक बहुत ही बड़ा योगदान रहता है। हाँ, दृढ़ता के लिए सिद्धासन इत्यादि दूसरे आसन भी किए जाते हैं। तो जब व्यक्ति प्रेममय चितवनी में बैठता है अंगना भाव में, तो पद्मासन लगा करके एक हाथ दूसरे हाथ के ऊपर इस तरह से होता है और यहाँ गोदी में। अब जब प्रियतम के प्रेम में डूबकर चितवनी किया जा रहा है, आंखों से अश्रु धारा, आंसुओं की धारा बहती है, तो हाथ क्योंकि नीचे हैं, हाथ भीगने लग जाते हैं। आंखों को यहाँ पर कंवल कहा है, नेत्र कमल कहते हैं ना, आंखों को यहाँ कमल की संज्ञा दी है, कंबल नहीं है, कंवल है आंखों के लिए। और संस्कृत में हाथ को पाणी कहा जाता है, तो पाणी का अर्थ है हाथ। यहाँ कंबल और पानी नहीं है, केवल उच्चारण का फेर है। और क्योंकि हर कोई इस, इस बात को नहीं समझ सकता, यदि हर किसी के लिए बताया जाए तो समझ लीजिए कि कोई भी इसका अर्थ समझ जाएगा। जो योग्य होगा योग्य व्यक्ति समझेगा, जिसमें विवेक होगा विवेकवान व्यक्ति समझेगा। इसलिए कबीर जी बहुत सारी बातों को अब अटपटे ढंग, ढंग से कहने के लिए प्रसिद्ध है। जैसे चलते चलते पग थका, ये भी तो इसमें पूरी बात कहाँ बताई गई है, उन्होंने जो भी बात की है वो इशारतों में ही की है। तो जो इतनी उच्च अवस्था की बात करता हो उसको आधा भक्त कहना, और कमाल बेचारे को कुछ पता ही नहीं, उसका तो कोई दोष भी नहीं है। कमाल यदि माया का पूरा भक्त है तब भी उसका कोई दोष नहीं, क्योंकि अभी तो वो बालक ही था, पाठशाला में पढ़ने जाया करता था। पर लोक में नकारात्मकता का प्रचार बहुत शीघ्रता से होता है, इसीलिए ये साखी थी। अब जब ये बात श्री जी ने सुनी तो कहते हैं, तब श्री जी ने कहा, तुम क्या जानो कबीर, जो तुम जो आधा भक्त इनको कहो, जो चित्त नाही तुम धीर। कि आपका चित्त धीर नहीं है, धैर्य नहीं है। यदि आपका हृदय धीर गंभीर होता तो आप ऐसी छुटपन की बात नहीं करते, आप गंभीर बात करते, सोच विचार के बोलते कि एक तरफ तो आप कबीर जी के शिष्य हैं और जिसके शिष्य हैं उसको आप आधा भक्त बता रहे हैं, और कमाल बेचारे को कुछ पता ही नहीं उसको आप पूरा भक्त बता रहे हैं। जहां आपने कौड़ी की बात की, हीरे की बात की, लाल की बात की, हीरा और लाल इसकी पहचान, इसकी परख कौन कर सकता है? एक सच्चा जौहरी ही तो कर सकता है। कहते हैं कहाँ मजल कबीर की केती अकल कमाल, कि कबीर जी की मंजिल, कबीर जी की पहुंच कहाँ की है और कमाल की बुद्धि कहाँ की है। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। कहते हैं तौल देखो दोनों को, किनका कैसा हाल, दोनों में तुलना तो करके देखते कम से कम कि दोनों की पहुंच कहाँ कहाँ तक की है। कहते हैं बिन पहचाने बोलत ना ही तुम सर्राफ, तुम अच्छे जौहरी नहीं हो क्योंकि तुम्हें पहचान ही नहीं है, तुम्हें पता ही नहीं है कि कौन हीरा है कौन लाल है। कहते हैं बिन पहचाने बोलत ना ही तुम सर्राफ, कहाँ कबीर कहाँ कमाल, विचार देखो आप। हीरे की परख जौहरी ही कर सकता है। आप एक बहुमूल्य रत्न को देख करके सब्जी मंडी में जाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या बोलेगा कि अच्छा ये पत्थर मुझे दे दो, दे दे, तू एक किलो टमाटर लेके चला जा, इतना ही होगा, या फिर ठेला भर लेके जाने के लिए बोलेगा। लेकिन कोई जौहरी होगा, सच्चे हृदय से जो जानता होगा सच्चाई को, तो वही उसकी असली कीमत दे सकता है। तो श्री जी कह रहे हैं कि तुम अच्छे जौहरी नहीं हो, तुम्हें पता ही नहीं कि कौन कौड़ी है, कौन हीरा है और कौन लाल है। कहाँ कबीर कहाँ कमाल, विचार देखो आप, आप विचार करो, आप चिंतन करो कि कबीर जी की पहुंच कहाँ तक की है। अब कबीर जी की एक साखी है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसंग है कि उस साखी पर चर्चा होती है जिसमें ये भविष्यवाणी की गई थी कि जो इस साखी के रहस्य को खोलेगा वो सच्चा सदगुरु होगा और मैं उसका शिष्य रहूंगा। कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि वो साखी कौन सी थी, उसका अर्थ क्या है, और साथ में चिंतामणि जी की जागनी कैसे होती है, उनकी खंडनी कैसे होती है। और एक बहुत महत्वपूर्ण प्रकरण है कीर्तन ग्रंथ का, सुनो रे सत्य के बंजारे, सत्य के व्यापारियों को समझाने के लिए, चिंतामणि जी को प्रबोधित करने के लिए प्रकरण उतरा। क्योंकि एक बार श्री जी ने खंडनी कर दी चिंतामणि जी की, तो चिंतामणि जी ने कहा कि श्री जी साहब आप मेरी खंडनी करना, जितना करना हो करना, पर अकेले में करना, मेरे शिष्यों के सामने मेरी लाज रखना, इज्जत रखना। तो श्री जी ने किस तरह से बाहरी तौर पर इज्जत रखते हुए सांकेतिक रूप से वाणी में समस्त सुंदर साथ को और विशेष रूप से जो सत्य के मार्ग पर आगे बढ़े हैं उन लोगों को प्रबोधित किया है। ये सारी चर्चा सुनेंगे हम कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए।
बिन पहचाने बोलत नाही तुम सर्राफ, कहाँ कबीर कहाँ कमाल, विचार देखो आप, विचार देखो आप। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु।